ऑस्कर एक ऐसा शब्द जो रातों रात सिर्फ एक फिल्म नहीं बल्कि उससे जुड़े हुए देश के सिनेमा का नाम भी जमीन से सीधा आसमान तक पहुंचाने की ताकत रखता है। लेकिन इंडियन सिनेमा के हाथ इस मामले में आज तक थोड़े खाली हैं। क्या सोच रहे हैं क्यों? जब तक देश में फिल्में कंटेंट और टैलेंट नहीं बल्कि उसमें काम करने वाले एक्टर्स के मशहूर सरनेम के दम पर ऑस्कर में भेजी जाएंगी तो एक बात की गारंटी मैं आपको दे सकती हूँ, हम ऑस्कर का ओ तक नहीं जीत सकते। लेकिन पहली बार दिल में उम्मीद जागी है, jallikattu जो एक पावरफुल मलयालम फिल्म है उसको फाइनली ऑस्कर के लिए इंडिया की तरफ से सिलेक्ट किया गया है। तो मैंने सोचा क्यों ना आपको दस ऐसी फिल्मों के बारे में बताया जाए जिनको काश ऑस्कर में भेजा जाता तो यकीन मानिए इंडियन सिनेमा सिर्फ रीमेक और चोरी के लिए नहीं बल्कि ऑस्कर की सबसे ज्यादा गिनती के लिए मशहूर हो जाता। दो हज़ार उन्नीस में रिलीज हुई एजेंट साई श्रीनिवासा अत्रिया एक देसी डिटेक्टिव यानी जासूस भैया की कहानी है जो छोटे मोटे पुलिस केसेस को सुलझाने में मदद करके खुद को उस्ताद समझ बैठे हैं। लेकिन किसमें कितना है दम ये साबित करने का मौका इनके हाथों में कुछ अजीबोगरीब मर्डर केसेस के रूप में आता है, जहां पे मरे हुए लोगों की डेड बॉडीज अचानक से गायब होना शुरू हो जाती हैं। क्या सोच रहे हैं, मरने के बाद लोग आपका फायदा नहीं उठा सकते? आप बहुत भोले हैं। अमेज़न प्राइम पे फटाफट जाइए और फिल्म देख डालिए। दो हज़ार पंद्रह में रिलीज हुई कोथौ नदी आसाम से उठाई गई चार फोकटेल्स को एक दूसरे से जोड़ने का काम करती है। एक अजीब सी औरत है जिसके पेट से किसी इंसान ने नहीं बल्कि एक सुंदर सी सब्जी ने जन्म लिया है। एक पति पत्नी का जोड़ा है जो दुनिया में कदम रखने वाले बच्चों को जंगल में जिंदा गाड़ देते हैं। एक नई नवेली दुल्हन है जिसकी शादी किसी इंसान से नहीं बल्कि सांप से हुई है। और लास्ट में एक पागल सन की औरत है जो एक भूत के इश्क में गिरफ्तार है। अब ये चारों कहानियां एक दूसरे से जुड़ी कैसे हैं, जवाब आपको movie sense dot com website पर जाके फिल्म देखकर मिलेगा। दो हज़ार अठारह में रिलीज हुई 96 एक स्कूल रोमांस को फोकस में डालती है जिसमें राम और जानू बाईस साल के बाद अपने पुराने इश्क से दोबारा आमना सामना करने को मजबूर हो जाते हैं। आपको क्या लगता है ये प्यार वगैरह खुद इंसान चुनता है? नहीं भैया, किस्मत का खेल कैसे दो लोगों को एक दूसरे से मिलवा के भी जुदा कर सकता है, उसका जीता जागता सबूत आपको 96 में मिलेगा। यकीन मानिए ऐसी लव स्टोरी आपने फिल्म तो क्या रियल लाइफ में भी नहीं देखी होगी। डरिए मत, पैसे भी खर्च नहीं होंगे। फिल्म आपको यूट्यूब पर मिल जाएगी, वो भी हिंदी में। दो हज़ार उन्नीस में रिलीज हुई कमलंगी नाइट्स चार भाइयों की अतरंगी जिंदगी को स्क्रीन पे उतारती है जो पूरे तरीके से बर्बाद होके एक सुनसान गांव में पानी के किनारे गरीबी के नर्क में पड़े हुए हैं। लेकिन किस्मत पलटती है जब एक भाई को पड़ोस में आई सुंदर सुशील कन्या से इलू इलू हो जाता है, लेकिन लव स्टोरी के विलन लड़की के जीजा जी दोनों के इश्क में दीवार बन के खड़े हो जाते हैं। सुनिए, ये सिर्फ वो कहानी नहीं है जहाँ पे एंड में all is well happy ending हो जाएगी। एक दिमाग फाड़ के रखने वाला सीक्रेट ट्विस्ट भी है जो आपके पैरों के नीचे से जमीन सरका देगा। अमेज़न प्राइम पे फिल्म देखिए, खुद समझ जाएंगे। दो हज़ार चौदह में रिलीज हुई बंगाली फिल्म चौतशकोन चार फिल्म डायरेक्टर्स की कहानी है जो एक साथ मिलकर एक फिल्म बनाने के मिशन में जुटे हुए हैं। खास बात यह है कि फिल्म की थीम है डेथ यानी मौत, लेकिन ट्विस्ट ये है कि ये चारों इस बात से बिल्कुल अनजान है कि ये खुद एक अजीबोगरीब कहानी का हिस्सा है जिसकी डोर पास्ट में हुए एक दिल दहलाने वाले इंसिडेंट को झेलकर जिंदा बचने वाले साइको क्रिमिनल के हाथों में उलझी हुई है। सोचकर देखिए, डायरेक्टर वगैरह रोज टीवी पे कितने लोगों को मारते हैं और कितनों को दोबारा जिंदा करते हैं, लेकिन इनमें से मरने वाला अगर कोई रियलिटी में प्रकट हो जाए तो क्या हाल होगा? जवाब आपको होईकोई डॉट टीवी पे मिलेगा। दो हज़ार उन्नीस में रिलीज हुई super deluxe चार मजेदार कहानियों को एक दूसरे में बांधने का काम करती है।
एक बेवफा पत्नी है जो पति को धोखा देकर कॉलेज लवर के साथ इश्क लड़ा रही है। एक ट्रांसजेंडर जो अपने घर पे बीवी बच्चे को अकेला छोड़कर मुंबई आकर मर्द से औरत बन गया। एक प्रीस्ट जो सुनामी के तूफान में जिंदा बचकर भगवान की आस्था का धंधा चला रहा है। और एंड में अडल्ट फिल्म में काम करने वाली एक्ट्रेस जिनकी रंगीन फिल्म के दर्शन खुद इनके बेटे को हो जाते हैं। अब क्लाइमेक्स में ऐसा क्या हुआ कि ये सब एक दूसरे की जिंदगी में शामिल होने को मजबूर हो गए? जवाब नेटफ्लिक्स भैया आपको देंगे। 2019 में रिलीज हुई अवानी श्रीमन नारायण एक लोमड़ी जैसे चालाक पुलिस ऑफिसर की कहानी है जो एक अजीबोगरीब गांव में जाके फंस जाते हैं, जहां पे दो डाकू भाइयों की लड़ाई में एक कीमती खजाना कोई तीसरा खिलाड़ी ले उड़ा है। इंस्पेक्टर साहब की जिम्मेदारी है खजाने को ढूंढकर निकालना, उसके बाद उस पर दोनों भाइयों में से किसका हक है इसका फैसला भी करना। लेकिन असल में ये पुलिस भैया इतने भोले नहीं हैं जितने दिखते हैं। अब चोर, डाकू और खजाने वाले इस किस्से में लास्ट में जीत किसकी होगी और ये खुद को इंडियन शर्लॉक होम्स समझने वाले पुलिस ऑफिसर की सच्चाई आखिर है क्या, जवाब मिलेंगे अमेजॉन प्राइम पे। 2018 में रिलीज हुई ratsasan एक साइको क्रिमिनल को फोकस में डालती है जो छोटी-छोटी बच्चियों को किडनैप करके उनके बॉडी पार्ट्स के टुकड़े करके बीच बाजार में किसी शोपीस की तरह टांग देता है। इस खतरनाक सिलसिले को रोकने की जिम्मेदारी एक नए नवेले पुलिस इंस्पेक्टर के कंधों पर डाली जाती है, जो वैसे तो फिल्म डायरेक्टर बनने के सपने सजा रहे थे, लेकिन परिवार की मजबूरी और बेरोजगारी इनको पुलिस की तरफ ढकेल देती है। फिल्मों के शौकीन ये चालाक दिमाग इंस्पेक्टर आखिर एक रियल लाइफ क्रिमिनल तक कैसे पहुंचेंगे, यही सोच रहे हैं ना। फटाफट यूट्यूब पर जाइए, पूरी फिल्म के दर्शन फ्री में, वो भी हिंदी में कर लीजिए। 2019 में रिलीज हुई आमिस एक डॉक्टर साहिबा और कॉलेज स्टूडेंट के इश्क को पर्दे पे उतारती है, लेकिन धोखा मत खाइए, ये लव स्टोरी बाहर से देखने में जितनी सुंदर है अंदर से उतनी ही ज्यादा घिनौनी भी है। चलो एक हिंट दे देती हूँ, इन दोनों के बीच का प्यार किसी रोमांटिक डेट या फिर जन्म जन्म साथ जीने मरने वाली कस्मों से नहीं, बल्कि अलग अलग टाइप के मीट यानी मांस खाने के शौक से शुरू हुआ था। यकीन मानिए आमिस जैसी फिल्म आपने जिंदगी में कभी नहीं देखी होगी। डरा नहीं रही हूँ, लेकिन कमजोर दिल वाले लोग और खाने के शौकीन चटोरे इस फिल्म से दूरी बनाइएगा। फिल्म आपको मूवी सेंट्स डॉट कॉम पे देखने को मिल जाएगी। और लास्ट में बारी है उस फिल्म की जो मेरे लिए इंडियन सिनेमा की पहचान बन चुकी है, tumbbad, एक ऐसी मास्टरपीस फिल्म जिसके लिए शायद ऑस्कर जैसा अवार्ड भी काफी छोटा सा लगता है। कहानी एक बेशकीमती खजाने के इर्द गिर्द बुनी गई है जो एक डरावनी सुनसान हवेली की जमीन में सालों से छुपा हुआ है, लेकिन हर ताले की एक चाबी होती है जो इस बार विनायक राव के हाथ लग चुकी है। बस दिक्कत यह है कि खजाने तक पहुंचने का रास्ता देवी माँ के सबसे पहले पुत्र हस्तर से होकर गुजरता है, जो एक भयानक काले श्राप की वजह से अनाज की भूख से हजारों सालों से तड़प रहा है। इंसान का लालच या फिर हस्तर की भूख, कौन किस पे भारी पड़ेगा? आखिर tumbbad की दुनिया में ऐसा क्या है जिसने विनायक राव की किस्मत पलट दी? जवाब ढूंढने के लिए अमेजॉन प्राइम वाले चचा से दोस्ती बढ़ाई है। तो दोस्तों ये थी वो 10 मास्टरपीस फिल्में जो आज भी पूरी दुनिया में इंडियन सिनेमा का झंडा सबसे ऊपर पहुंचाने की ताकत रखती हैं। अगर आप गलती से भी इनमें से कोई फिल्म नहीं देख पाए हैं तो इंतजार किस बात का है, आज रात का सीन बना लो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.